Hello friends, welcome back to RealQuickAnalysis channel. चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के RealQuickAnalysis की।
आप सभी को अच्छे से याद होगा, इसी साल फरवरी महीने में साइप्रस के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में ड्रिलिंग एक्टिविटी के लिए यूरोपियन यूनियन ने टर्की पर प्रतिबंध लगा दिए थे, जिसके अंतर्गत टर्किश पेट्रोलियम के दो बड़े अधिकारियों को टारगेट बनाया गया था। अभी जबकि ईरान को पछाड़ते हुए टर्की मिडिल ईस्ट में कोरोना वायरस का सबसे बड़ा हॉटस्पॉट बना हुआ है, फिर भी टर्की को चैन नहीं। चीन साउथ चाइना सी और छोटा चीन यानी कि टर्की ईस्ट मेडिटेरेनियन सी को हड़पने की राह पर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। और पिछले सप्ताह टर्की ने अनाउंस कर दिया था कि उसकी ऑफशोर ड्रिलिंग एक्टिविटी 18 जुलाई तक जारी रहेगी और टर्किश नेवी इस पूरी गतिविधि को हवा और समुद्र में पूरी तरह से सिक्योरिटी प्रोवाइड करा रही है। जाहिर है यह बात साइप्रस और ग्रीस को नागवार गुजरी, इसलिए इन दोनों देशों ने 23 अप्रैल को यह मुद्दा उठाया यूरोपियन यूनियन की वीडियो कॉन्फ्रेंस में, जिसके फाइनल स्टेटमेंट में यह साफ कहा गया कि यूरोपियन यूनियन साइप्रस के साथ हमेशा खड़ा रहेगा और टर्की की गैर कानूनी ड्रिलिंग एक्टिविटी का विरोध करता रहेगा। स्वाभाविक है टर्की को यूरोपियन यूनियन का स्टेटमेंट नहीं पचना था। उसने भी आनन फानन में स्टेटमेंट जारी कर दिया कि यूरोपियन यूनियन अभी भी पुराने भाईचारा के सिद्धांत पर चल रहा है और ग्रीस एवं साइप्रस ईयू का दुरुपयोग कर रहे हैं। ईयू कुछ भी समझता और कहता रहे, उससे जमी पर होना जाना तो कुछ नहीं है। इसलिए सवाल उठता है कि यूरोपियन यूनियन के स्टेटमेंट में ऐसा तो कुछ नहीं था कि टर्की इतना भड़क उठे। बात यह है कि पिछले सप्ताह ईयू के प्रवक्ता ने कहा था कि यदि टर्की साइप्रस के पानी में ड्रिलिंग को जारी रखेगा तो यूरोपियन यूनियन टर्की पर और तगड़े सैंक्शन लगा सकता है। ईयू के प्रवक्ता की धमकी की झलक ईयू के स्टेटमेंट में दिखाई देने पर टर्की तिलमिला उठा। ईयू की बातों के जवाब में अब जबकि टर्की ने ड्रिलिंग का काम चालू कर दिया है, यह देखने वाली बात होगी कि ईयू अपनी कथनी को करनी में कन्वर्ट कर पाता है या नहीं। आप सभी को पता है कि अभी हाल फिलहाल कच्चे तेल के शिपमेंट दुनिया में धक्के खा रहे हैं, तेल को खरीदने वाला तक कोई नहीं मिल रहा है, तो अभी टर्की की ड्रिलिंग की एक्टिविटी पर आगे बढ़ रहा है। बात साफ है, ऑयल ड्रिलिंग तो बहाना है, टर्की किसी बड़ी फिराक में है, इसलिए कहीं ऐसा ना हो जाए कि ऑयल ड्रिलिंग पर फोकस करके यूरोपियन यूनियन सांप निकल जाने पर लकीर को पीटता रह जाए। वैसे भी कॉमन सेंस कहता है कि धमकियों का असर कम हो जाता है अगर उन पर अमल ना किया जाए। अब हम जल्दी से बात करते हैं कोरोना वायरस की। अभी तक चीन का कहना था कि अपना निकम्मापन छुपाने के लिए कोरोना कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज को वेस्टर्न वर्ल्ड हवा दे रहा है।
लेकिन अब तो रूस के लीडिंग माइक्रोबायोलॉजिस्ट ने भी यह कह दिया है कि वुहान की वायरोलॉजी लैब में क्रेजी एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं और इन्हीं के जरिए कोरोना वायरस को इंसानों में तेजी से संक्रमण फैलाने की ताकत से नवाजा गया। यह भस्मासुर पैदा हुआ वुहान की लैब में। अब यह बात तो दिन प्रतिदिन साफ होती जा रही है। सवाल सिर्फ यह है कि यह जानबूझकर लैब से रिलीज किया गया अथवा यह एक एक्सीडेंट अथवा मिस्टेक थी। लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल यह भी है कि यदि चीन ने दुनिया को पिछले साल नवंबर में इस लेबोरेटरी से वायरस के रिलीज होने की खबर सबको बता दी होती तो क्या इस संक्रमण को एक शहर में सीमित नहीं किया जा सकता था? चीन से निकली बीमारी आज दुनिया के लिए महामारी बन गई। इसका जिम्मेदार कौन है? अब जबकि रूस के वैज्ञानिकों ने भी चीन पर क्वेश्चन मार्क लगाना चालू कर दिया है, उन बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स को आईने में मुंह देखने चाहिए जो कुछ दिनों पहले ही कोरोना वायरस को नेचुरल बताकर चीन को क्लीन चिट देने की तेजाई में थे। वैसे आजकल चीन ट्विटर और फेसबुक पर बड़ा एक्टिव हो गया है, अपनी वीक पोजीशन को डिफेंड करने की कोशिश में वह लगा हुआ है। इसलिए बड़ा सवाल यह है कि यदि चीन के पास इतने ही मजबूत तर्क हैं तो वह इन्हें यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में एक्सप्रेस क्यों नहीं कर रहा है? हो जाने दो ना पब्लिक डिबेट, आखिर दुनिया को भी तो हर पहलू की बात सुनने को मिले। ट्विटर और फेसबुक पर अपना टाइम बर्बाद करने के बजाय क्या अच्छा नहीं होगा कि यूएनएससी में चर्चा की राह में चीन वीटो को रोड़ा लगाना बंद करे? लेकिन चीन कोरोना कवर अप में लगा हुआ है और पूरी दुनिया चाइनीज चेरनोबिल की सजा भुगत रही है।
सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारा आज का एनालिसिस पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही ऐसे ही और नए एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।